किसी भी व्यापारिक संस्था के अंदर प्राप्ति और भुगतान खाते के बारे में सही वाक्य बताइए। तो जो नीचे वाक्य लिखे हुए हैं उनमें से सही वाक्य ढूंढना है। इसका मतलब है चार सेंटेंस लिखे हुए हैं, चार में से तीन तो गलत होंगे, तो गलत वालों को पहचानना है, जो बच गया वो एक सही है। तो आइए चेक करते हैं कैसे। सबसे पहला है, इसको बनाना अनिवार्य नहीं है, it is not compulsory to make it, इसको बनाना अनिवार्य नहीं है, ये पहला सेंटेंस है। और ये तो सही है कि प्राप्ति और भुगतान खाते को बनाना कोई आवश्यक नहीं होता, प्रत्येक व्यावसायिक संस्था के लिए इसको बनाना जरूरी नहीं है, ये तो सही है। हमारा उत्तर यही हो सकता है, लेकिन इससे पहले हमें बाकी चीजें भी देखनी पड़ेंगी। अगला है जिसका नाम है, यह एक नाम मात्र का खाता है, प्राप्ति और भुगतान खाता। प्राप्ति और भुगतान खाता या रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट एक ऐसा अकाउंट होता है जिसके अंदर व्यापारी जो पैसे आते हैं उनको लिखता है कहाँ कहाँ से हमें प्राप्तियां हुई और हमने उस पैसे का यूज करके पेमेंट कहाँ कहाँ पे किया। तो एक तरह से ये कैश अकाउंट जैसा अकाउंट है जिसके अंदर आया कहाँ से और गया कहाँ से वो लिखा हुआ है। तो इसका नाममात्र का खाता होना, नॉमिनल अकाउंट होना कोई चांस नहीं है। Nominal account normally income expenditure के अकाउंट, प्रॉफिट लॉस के अकाउंट होते हैं, तो ये आय व्यय का खाता तो नहीं है, इसके लिए इसका मतलब निकला कि ये सेंटेंस तो गलत है। दूसरा है, लाभ हानि की जानकारी के लिए इसे बनाना आवश्यक है। ध्यान दीजिए, खाते का नाम प्राप्ति और भुगतान खाता है। प्राप्ति और भुगतान खाता सिर्फ पैसे की बात करता है, ये बताता है पैसे कहां से आए कहां गए, ये नहीं बताता कि आपको प्रॉफिट हुआ या लॉस। तो लाभ हानि की जानकारी ये नहीं देता। अगला पॉइंट ये कहता है कि इसका जो शेष है वो आपको ये बताता है कि आपके पास में सरप्लस बचा या डेफिसिट, आपके पास शेष जो बचा वो बचत है या कमी, ये बताता है। ये सेंटेंस भी गलत है, क्यों? क्योंकि जिस तरह से हम लोग प्राप्ति भुगतान खाता बनाते हैं वैसे एक और खाता बनता है जिसका नाम इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट है। इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट का बैलेंस बताता है हमें कि डेफिसिट है या सरप्लस, इस खाते का उससे कोई वास्ता नहीं है। इसका मतलब बी, सी और डी ये तीनों के तीनों गलत हैं। अगर ये तीनों गलत हैं तो इसका सही उत्तर हमारे लिए होगा आंसर नंबर ए, ये खाता बनाना प्रत्येक व्यावसायिक संस्था के लिए अनिवार्य नहीं है।